राज्य परिवहन निगम के कर्मचारियों का सरकारी सेवा में विलय करने के अलावा वेतन और अन्य मांगों को लेकर एसटी कर्मचारियों का आंदोलन अब सुलगने की कगार पर है। हालांकि ऐन दिवाली के दौरान जारी हड़ताल के कारण यात्रियों को काफी परेशानी होती है। रविवार को nagpur डिपो 90% बंद रहा। दूसरी ओर निजी वाहक यात्रियों से अतिरिक्त किराया वसूल रहे हैं, गांव में यात्रियों को लूट रहे हैं।
nagpur मंडल की 8 डिपो में 450 बसें हैं और नौ सौ अड़सठ फेरे में से 150 फेरे ही हुए हैं। इससे लाखों रुपए का नुकसान हुआ, लेकिन लाल बस में सफर करने वालों की हालत असहनीय हो गई। दीपावली की पूर्व संध्या पर एसटी कार्यकर्ता हड़ताल पर चले गए। इससे कई लोगों को परेशानी हुई है।
आता खूप भरपूर त्रास होत आहे एकदमच. म्हणजे जसं मी काटोलवरून आलो आता, तर मी जी म्हणजे टॅक्स होत्या त्या अगोदर म्हणजे शंभर रुपये घेत होत्या, आता त्या दोनशे रुपये देऊन यायला लागलं मला.
दिवाली की छुट्टियों में कई लोग पहले ही विदेश जा चुके हैं। अब जब एसटी वापसी के लिए उपलब्ध नहीं है तो निजी वाहनों पर निर्भर रहना होगा। ट्रैवल कंपनियों ने अपने किराए में वृद्धि की है। जब तक कोई समझौता नहीं हो जाता, एसटी हड़ताल के खत्म होने के कोई संकेत नहीं है। आंदोलनकारी कार्यकर्ताओं ने स्टैंड लिया है कि जब तक एसटी वर्कर्स को इंसाफ नहीं मिल जाता तब तक आंदोलन बंद नहीं किया जाएगा।
साहेब, आमची मागणी फक्त एकच आहे, एस टी महामंडळाचं राज्य शासनात विलिनीकरण करा, एवढ्या एका मागणीसाठी. आणि दुसरे आहे, राज्य शासनाच्या कर्मचाऱ्यांप्रमाणे एस टी कर्मचाऱ्यांना वेतन मिळालं पाहिजे. या दोन प्रमुख मागण्यासाठी आम्ही संपावर आहोत. गेल्या दहा दिवसापासून संप महाराष्ट्रभर चालू आहे. आता आमच्या मागण्यामुळे, आमच्या अडीअडचणीमुळे जर कुठं ना कुठं प्रवाशांना त्रास होत असेल, याच्या अगोदरसुद्धा राजकीय आंदोलन भरपूर होतात, पूर्ण देशाला वेठीस धरल्या जाते, तेव्हासुद्धा जनतेला त्रास होतोच. आम्ही जर कुठं एखादं आंदोलन केलं त्याच्यामुळेच थोडं, अ, जनतेला त्रास होत आहे. राजकीय पक्षसुद्धा जनतेला त्रास देतातच.
nagpur डिपो को बंद कर दिया गया, यह एसटी के लिए बड़ा झटका है। गणेशपेठ बस स्टैंड पर यात्रियों की भारी भीड़ देखी गई। एसटी को बाहर न जाते देख कई लोगों का ध्यान निजी यात्राओं पर गया। nagpur डिपो में आज हड़ताल शुरू हो गई क्योंकि कोई विकल्प नहीं था, क्योंकि राज्य सरकार ने पिछले 8 दिनों से विभिन्न डिपो बंद करने पर आंखें मूंद ली थी। एसटी के पहिए थमने के बाद ही अवैध यातायात जोरों पर है। निजी यात्रा निदेशक ने मनमाने ढंग से किराया बढ़ाया है। यात्रियों से 1000 रुपए वसूले जा रहे हैं। इससे यात्रियों को आर्थिक परेशानी हो रही है। हड़ताल ऐसे समय में हो रही है जब एसटी निगम आर्थिक तंगी का सामना कर रहा है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहन के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.